Is NCERT sufficient for boards? वैसे तो सब चिल्लाते हैं कि NCERT सिर्फ NCERT कर लो और तबाह कर दो बोर्ड exams, बट सच में प्रैक्टिकली देखा जाए तो मैथ्स में जब तुम NCERT सॉल्व करो तो NCERT के एक एक क्वेश्चन ऐसे सॉल्व कर रहे होने चाहिए, ऐसे याद होने चाहिए कि उसका सॉल्यूशन तुमसे कभी भी पूछ लिया जाए तुम्हें याद हो। और सिर्फ क्वेश्चंस नहीं, सॉल्व एग्जांपल्स भी ऐसे करने होंगे। उसी तरफ साइंस में जब NCERT पढ़ोते हो तो तुम इग्नोर कर देते हो बॉक्सेस को और एक्टिविटीज को जो नहीं करना है, और इसी के लिए NCERT की बॉक्सेस और एक्टिविटीज को समझने के लिए लोग खरीदते हैं रेफरेंस बुक। पर तुम्हें एक रुपया वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि हमने बॉक्सेस और एक्टिविटीज को एक्सप्लेन किया है latest नोट्स में, ये सारे नोट्स में, जिसकी लिंक तुम्हें पिन कमेंट्स में मिल जाएगी।